हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर मैं आप सभी का स्वागत कर रहा हूं आपके अपने चैनल में career bhai में। दोस्तों आज बात कर रहे हैं कि hungarian citizenship कैसे पाई जाए, उसके लिए उन्होंने क्या-क्या क्राइटेरिया रखे हैं, उसके लिए आपको Hungary के अंदर कितने साल तक रहना पड़ेगा, और अगर आप बाय बर्थ वहाँ से हैं या आपके एंसेस्टर्स वहाँ से हैं, आप वहाँ पर शादी करके गए हैं तो फिर क्या प्रोसीजर होगा, इसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए नए वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि अगर न्यूट्रलाइजेशन के थ्रू आपको Hungary की citizenship चाहिए, यानी कि कोई भी आदमी अगर वहां पर काम करने के लिए जाता है और कुछ सर्टन सम ईयर्स वहां पर रहने के बाद उसको ऐसा लगता है कि मुझे अब Hungary की citizenship चाहिए होगी, तो उसके लिए उन्होंने क्राइटेरिया आठ साल का रखा हुआ है। कोई भी नॉन ईयू मेंबर जो है कंट्री, उससे आया हुआ कोई भी व्यक्ति अगर वहाँ की citizenship पाना चाहता है तो वो आठ साल तक वहाँ पर रहना चाहिए। दूसरी बात यह है कि हंगेरियन लैंग्वेज की उसको अच्छी पहचान होनी चाहिए, अच्छी समझ होनी चाहिए। इनफैक्ट उनकी जो citizenship एग्जामिनेशन होती है वही आपको हंगेरियन लैंग्वेज में कंप्लीट करनी पड़ती है, और उसके अंदर आपको जनरल Hungary की हिस्ट्री के बारे में, ज्योग्राफी के बारे में, आप जिस एरिया में रह रहे हैं उस एरिया के बारे में थोड़ा बहुत पूछा जाता है और उसके बारे में आपको जवाब देने पड़ते हैं। और ये पूरी की पूरी जो टेस्ट होती है वो हंगेरियन लैंग्वेज के अंदर होती है। हालांकि इसके अंदर कुछ एक्सेप्शंस ज़रूर हैं, कुछ केसेस में ये जो रहने का पीरियड है ये कम भी हो सकता है। बात करूँ अगर यहाँ पर सबसे बड़े लाभ की कि अगर आप Hungary की citizenship लेंगे तो सबसे बड़ा लाभ क्या है कि आप ईयू के भी सिटीज़न हो जाते हैं, क्योंकि Hungary जो है वो ईयू यानी कि यूरोपियन यूनियन का एक हिस्सा है और यूरोपियन यूनियन में काफ़ी सारे यूरोप के देश हैं। तो अगर आप Hungary की भी citizenship लेते हैं तो आप यूरोपियन यूनियन में जितने भी देश आते हैं उनमें से किसी भी देश में जा सकते हैं, रह सकते हैं, काम कर सकते हैं। वहाँ पर जाने के लिए आपको किसी भी अलग तरीके के वीज़ा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, हालांकि अगर आप किसी दूसरे देश में जाकर के काम कर रहे हैं तो कुछ फॉर्मेलिटीज़ तो ज़रूर होंगी, जैसे कि वहाँ के लेबर ऑफिस को इसके बारे में इत्तला करना वगैरह ऐसी चीज़ें, लेकिन जो बहुत लंबी चौड़ी प्रोसेस बन जाती है वैसी आपके लिए नहीं होने वाली है। तो ये इसका फ़ायदा ज़रूर होता है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ उन्होंने और शर्तें भी रखी हैं। सबसे पहली बात तो आपके पास एक वैलिड इमिग्रेशन कार्ड होना चाहिए, यानी कि कोई एक आध परमिट तो आपके पास ऐसा होना चाहिए जिससे कि ये प्रूव हो सके कि आप लीगली Hungary के अंदर रह रहे हैं। दूसरी बात यह है कि आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड बिल्कुल क्लीन होना चाहिए।
यानी कि आपके ऊपर कोई भी मुकदमा चल रहा है आपको citizenship नहीं मिलेगी। आपके ऊपर कोई गंभीर तौर का मुकदमा है या हम कहें कि वहाँ पर क्रिमिनल रिकॉर्ड साबित हो चुका है और उसकी तहकीकात चल रही है तो भी आपको नहीं मिल सकती है। तीसरी बात, आप कन्विक्ट कर लिए गए हैं और उसके लिए आपको जेल हो चुकी है और जेल का सेंटेंस ख़त्म करके आप आ रहे हैं तो भी आपको citizenship नहीं मिल सकती है। तो ऑल इन ऑल आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड जो है वो पूरी तरीके से क्लियर होना चाहिए आपकी कंट्री में भी और Hungary के अंदर भी। इसी के साथ साथ सर्टिफिकेशन लगेगा आपके लीगल और वैलिड अकोमोडेशन का, यानी कि आप कहाँ पर रह रहे हैं वहाँ का लीगल आपके पास एग्रीमेंट हो सकता है या होम रेंट पे लिया है उसका एग्रीमेंट होता है या लीज हो सकता है, तो उसके कागजात जो है वो भी आपको वहाँ पर दिखाने पड़ेंगे। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें हो गई कि क्या-क्या लगेगा यहाँ पर। अब जो मैंने आपको बताया था कि कुछ साल कम भी इसमें हो सकते हैं, नॉर्मल लोगों के लिए आठ साल है तो इसमें कुछ कम भी हो सकते हैं, तो कौन से केसेस में हो सकते हैं वो भी देख लेते हैं। सबसे पहली बात, आप अगर Hungary के अंदर ही आपका जन्म हुआ है तो आप अगर वहाँ पर पाँच साल तक कंटिन्यूस रहते हैं उसके बाद आप citizenship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जनरली आप अगर Hungary के अंदर ही जन्मे हैं तो ये citizenship मिलना आपके लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता है, इजीली मिल सकता है। इसके अलावा आपने अगर किसी हंगेरियन सिटीजन से शादी की है और आपका अगर कोई बच्चा है जो कि माइनर है, यानी कि बारह साल से कम उम्र वाला है, तो आप इसके ऊपर जो है वो तीन साल के बाद ही citizenship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और तो और अगर आप एज अ रेफ्यूजी के तौर पर डिक्लेयर कर दिए गए हैं, यानी कि स्टेटलेस हैं आप, कोई भी आपका स्टेट नहीं है, आप जस्ट रेफ्यूजी हैं, तो तीन साल के बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन रेफ्यूजी भी ऐसा होना चाहिए जिसका किसी हंगेरियन सिटीजन के साथ ब्याह हुआ है और उनका बच्चा है। इसके अलावा एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग यहाँ पर लॉ है Hungary के अंदर। तो आप अगर हंगेरियन एंसेस्ट्री प्रूव कर पाए और हंगेरियन एंसेस्ट्री अगर अठारह सौ के दशक की भी होगी तो भी यहाँ पर चलने वाली है। एटीन हंड्रेड्स में से भी <laughs> आपकी अगर एंसेस्ट्री है कि मेरे कोई दादा पर दादा तक वहाँ पर रहते थे, लेकिन उसका अगर आपके पास रिटर्न कोई प्रूफ डॉक्यूमेंट है तो फिर आप उसको क्लेम करके उसके बेसिस पर न्यूट्रलाइजेशन पा सकते हैं, यानी कि citizenship पा सकते हैं। इसके अलावा Hungary के जो प्रेसिडेंट है उनके पास भी इसका राइट मौजूद रहता है, वो जिसे चाहे यहाँ पर hungarian citizenship दे सकते हैं। तो ये एंटायरली उनके ऊपर डिपेंड करता है। Citizenship जो है वो बहुत कम मामलों में मिलती है, अगर किसी ने बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रॉर्डनरी काम किया है उस कंट्री के लिए, या वो एक बहुत ज़्यादा प्रोफेशनली स्किल्ड कोई आदमी है, बहुत ऊंचे स्तर का डॉक्टर है या रिसर्चर है, हम कहें कि साइंटिस्ट है, तो ऐसे लोगों को इस तरीके की citizenship जो है वो ग्रांट कर दी जाती है। नॉर्मल केस में आठ साल रहने के बाद आप वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और सारे लीगल डॉक्यूमेंट्स अगर सही रहे और आ, सारी प्रोसेस आपने बिल्कुल सही सही फॉलो की है, सारी फ़ीस भर दी है, तो फिर आपको बाद में citizenship ग्रांट कर दी जाएगी। हालांकि इसमें भी काफ़ी समय लग सकता है, कुछ महीनों का समय लग सकता है आपका पूरा फॉर्म आगे बढ़ने में, क्योंकि अलग-अलग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में ये एप्लीकेशन जाता है, वो डिपार्टमेंट्स उनसे रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो आपके फॉर्म में वेरीफाई करते हैं और उसके बाद वो अगले डिपार्टमेंट में, अगले डिपार्टमेंट में ऐसा जाता रहता है और आखिर में फिर उसका अप्रूवल आता है। एक बार अप्रूवल आ गया उसके बाद कोई भी सिटीज़न जो है वो सबसे पहले ओथ लेता है कि भाई मैं यहाँ के सारे लॉज को, सारे कल्चर्स को, ट्रेडिशंस को पूरी तरीके से सम्मान करूँगा और कहीं पर भी मेरा बिहेवियर अनलॉफुल नहीं होगा। ये सारी ओथ उसको लेनी पड़ती है और उसके बाद वो आदमी हंगेरियन सिटीज़न बन जाता है। तो दोस्तों ये है सारी कहानी कि आखिर Hungary की citizenship अगर आपको लेनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा और कौन से कागजात लगने वाले हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कर देना।